जहिंत नमस्कार दोस्तों मैं विराड़ चोदरी स्वाग करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल कमांडो के दूस्तों ये वीडियो इस पेसलिए एससी जीडी की कटोप के बारे में काफी बच्चे पूछ रहे हैं कि सरक मेडिकली कटोप कितनी जा सकती इस पेसलिए उ बहुत पस्तावा होगा ये अपनी इस करनी पे देखिए अगर आपके बराबर भी नंबर है तो भी आपको रनिंग पास करके आना है रनिंग की तयारी आपको 100% करनी चाहिए अब बात कर ले हमकिसर मेडिकली कटोप कितनी कूप पर जा सकती है तो मैं आपको यहां पर कु और पस किया पर द सब्सक्राइङ की बात ही उससे भी कम पास किया आप फिजीकल में भी सारे लोग फेल हो जाएंगे आप तो कट ओफ फिर उपर बढ़ने के चांसे बहुत कम हो जाएंगे लेकिन इस बार एक चीज और भी साथ मज़ुखती है वो यह कि अब जो में राज्य कुछ लिखने वाला हूं ध्यान रखना अगर आप इन राज्य से बिलोंग करते हैं तो आपको 100% ध्यान रखना लाड़ो कि आपको फिजिकल किसी भी कंडिशन में पास करना है शुरुआत कर लेते हैं असम अगर आप असम से बिलोंग कर रहे हैं भले कोई सी के टेगरी से आपके कितने नमर है आपको रणिंग पास करके आना है क्योंकि हो सकता कि इसके बाद में एक दो पर यह चार नमबर भी जंप ना करें असम के बाद में आपकरें कि आंध्र प्रदेश कि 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 अ कि कि मिलाडू कि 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 तेलंगाना कि मनिपूर कि मिजोरम कि कि में घाले पर्सिम्मंगाल अंडमान निकोबार है कि ता थीज गर का कुछ एरिया सिथीज करद में आपको पता दूं है तथीज गर नकसल और बोडर एरिया अ को सा नकसल और बोडर एरिया, सेम नक्सल और बोडर एरिया, उडिशा, सेम नक्सल और बोडर एरिया, जारखंड, जेंड के गुजरात अश्रम अंद्रप्रतेश तमिलाडू तेलंगाना मनिपूर मिजोरम मेगाले पश्चिम बंगाल अंडमा निकोबार थातिजगड गोवा इसके लवा करनाटक अगर आप एन राज्यों में किसी भी राज העवि से करते हूं तो आप यह मानके चलियाए कि आपको रर्निंग परशन्ट devotion पर्स करना SCA को जादा में कट्णोड ज्यादा जंप नहीं करेगी मेडिकल के लिए आप 100% क्वालिफाई हो जाओगे द्यार कि लिए मेडिकल काफ भी बात कर रहे हैं कि यहां से दो नमबर या तीन नमबर श्यादा ना बटे इन राजयों में किसी भी केटेगरी की दो नंबर या तीन नंबर से मैक्सिमम जनरल केटेगरी की तीन नंबर बढ़ सकती है इंदाजों में से बाकि किसी भी कंडिशन में तीन नंबर या चार नंबर से तीन नंबर से उपर नहीं बढ़ेगी जेनरल केटेगर की हो सकता कि तीन से चार है बागी SST और EWS की एक से दो नंबर तक ही बढ़ेगी मेडिकल के लिए कटोप तो इसलिए आपको फिजिकल पास करना बहुत जरूरी है मेडिकल के लिए आप क्वालिफाय हो जोगे अगर अपने फिजिकल पास कर लिए इन राज्यों से अब कहां से पटेगी बाकी जो भी स्टेट बच गए हैं मानके चलिए कि वहां की कटोप मेडिकल के लिए भी हो सकता कि पांचंग च्छंग बढ़ जाए जैसे सबसे पहले राजस्तान ले लिजे फिर यूपी ले लिजिए एमपी ले लिजिए दिल्ली उत्राखंड हिमाचल परदेश माराष्ट और बिहार यह दो राजस्तान यूपी एमपी दिल्ली उत्राखंड हिमाचल परदेश माराष्ट बियार और हरियाना पंजाब आप उसी केटेगरी में ले लिखा नहीं था में लेना तो पिछली केटेगरी में लेना यह जो राजे है यहां पर मेडिकली कटव और चार नमबर के बजाए सेस्ट केटेगरी या गल्स के लिए हो सकता कि 3 से 4 नमबर बढ़े लेकिन OBC और जनल केटेगरी की यहां से कम से कम मानके चलिए 3 क्योंशन उपर चलिए यह निए 6 नमबर तो उपर जाएगी जाएगी अगर आप जनल केटेगरी से या OBC से बिलोंग करते हैं तो मेडिकल के लिए कटो ठीक है इतनी उपर तो जंप करेगी करेगी इसमें कोई संदे नहीं है लेकिन अगर आप मानके चलिए आपके इससे भी कम नमबर उपर है तो भी आपको फिजिकल कॉलिफाइ करना है फिजिकल तो आपको कॉलिफाइ करना ही करना है क्या पता अनुमान गलत भी होजाई में अनुमान जो लग़ा रहा हूं फिजीकली कटॉप के आदार पर है या जो बच्छोंगे नमबर है जो गेडवी में बच्चे है फिजीकल बेच्च में या हमारे बेच्च में उन बच्चों के जब नम्डों की एप डिखता हूं उस अदार पर ये सारी चीज़ें बता र लेगी उसके फिसे रेजन था कि किसी ने भी ये दिमाग में लगाया है नहीं कि तीन साल का एज रिलेशन भी तो है इस बड़ती में और जो तीन साल के बच्चे जो एंट्री की हैं सब बने एक राग लापा था कि इस बार paper कम लोगों ने थिया 35 लाक लोगों नहीं दिया लेकिन इस बार कि क्वांटिटी कम थी लेकिन ज्यादा थी क्वालिटी इस लिए तीक तीन साल का एज रिलेशन मिला था ना उसमें वो बच्चे थे जो पर्जेंट अब शीजी लिया शे लादा उपर चली गई बागी पेपर का लेवल तो हमें से स्टीटी का ऐसा ही रहता है लाट ठीक है जय हिंत जय भारत